हेलो दोस्तों, एसएससी द्वारा एमटीएस के vacancy डिटेल जारी हुए कई दिन हो चुके हैं। तो आज के इस video में ssc mts के state wise vacancy के अनुसार देखने वाले हैं कि state wise cut off कितना रह सकता है। 2019 के एमटीएस vacancy के मुकाबले इस बार vacancy आधे से भी कम है, इसलिए cut off आप लोगों का अधिक रहने वाला है। लेकिन सभी स्टेट का cut off पिछली बार से अधिक नहीं जाएगा, कुछ स्टेट का cut off पिछली बार से कम भी रहेगा, क्योंकि कुछ स्टेट में पिछले बार से अधिक पोस्ट हैं, इसलिए cut off आप लोगों को वहां कम देखने को मिलेगा। लेकिन कुछ स्टेट में पिछले बार से बहुत ही कम पोस्ट है, इसलिए cut off आप लोगों को वहां अधिक देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को स्टेट वाइज 2019 की vacancy एवं 2021 की vacancy दोनों vacancy दिखाने वाले हैं कि किस स्टेट में कितना पोस्ट अधिक हुआ है और कितना पोस्ट कम हुआ है। उसके बाद vacancy के अनुसार ही आप लोगों को state wise cut off बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग video को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। तो ssc mts के 2019 की vacancy और 2021 की vacancy दोनों vacancy को एनालिसिस करने के बाद पता चला कि कुछ स्टेट में पिछली बार की तुलना में अधिक पोस्ट है और कुछ स्टेट में पिछली बार की तुलना में बहुत ही कम पोस्ट है। इसी के अनुसार आप लोगों का cut off भी कुछ स्टेट में पिछली बार से कम रहेगा और कुछ स्टेट में पिछली बार से अधिक cut off आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले ओवरऑल दोनों vacancy का कुछ डिटेल देख लेते हैं, उसके बाद स्टेट वाइज देखने वाले हैं कि स्टेट वाइज vacancy में कितना अंतर है। सबसे पहले टोटल पोस्ट की बात करें तो प्रीवियस vacancy में नौ हज़ार उनहत्तर पोस्ट थे। वहीं टोटल फॉर्म फिलअप की बात करें तो प्रीवियस में अड़तीस पॉइंट अंठावन लाख फॉर्म भरे गए थे, जिसमें कि टोटल एपीएड कैंडिडेट की बात करें तो उन्नीस लाख उन्नीस हज़ार चार कैंडिडेट ने पिछली बार एग्जाम दिया था, जिसमें कि टोटल पास कैंडिडेट की बात करें तो एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बासठ कैंडिडेट पास हुए थे tier 1 में। कंपटीशन की बात करें तो 17 का था, यानी कि 17 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन टीयर 2 के लिए हुआ था। अगर इस बार की बात करें तो इस बार आपके टोटल पोस्ट उनचालीस सौ बहत्तर है, जो कि पिछली बार की तुलना में आधे से भी कम है। हालांकि ये पोस्ट आगे चलकर बढ़ सकते हैं, लेकिन अगर tier 1 रिजल्ट आने से पहले अगर ये पोस्ट नहीं बढ़ते हैं तो tier 1 का रिजल्ट आप लोगों को इसी पोस्ट के अनुसार देखने को मिलेगा। अगर इस बार टोटल फॉर्म फिलअप की बात करें तो इस बार टोटल पैंतालीस लाख पैंतीस हज़ार इकहत्तर फॉर्म भरे गए थे। वहीं टोटल एपीएड कैंडिडेट की बात करें तो 45 लाख में से मात्र पंद्रह लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ पचपन कैंडिडेट ने ही tier 1 एग्जाम दिया है। वहीं टोटल पास कैंडिडेट की बात करें तो लगभग छप्पन हज़ार के आसपास कैंडिडेट टीयर 2 के लिए क्वालिफाई होंगे। अगर कंपटीशन की बात करें तो 28 का रहने वाला है, यानी कि 28 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन tier 2 के लिए होने वाला है। 2019 में ये कंपटीशन 17 का था, यानी कि 17 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था। वहीं 2021 में ये कंपटीशन 28 का है, यानी कि 28 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है। तो चलिए अब आप लोगों को स्टेट वाइज vacancy दिखाते हैं कि स्टेट वाइज 2019 में कितने पोस्ट थे, वहीं 2021 में कितने पोस्ट हैं। उसके बाद स्टेट वाइज cut off देखने वाले हैं कि स्टेट वाइज cut off कितना रह सकता है। सबसे पहले बिहार की बात करें तो बिहार में 2019 में टोटल दो सौ सत्तावन पोस्ट थे, वहीं 2021 में मात्र 33 पोस्ट हैं। यूपी की बात करें तो 2019 में छः सौ चौरासी पोस्ट थे, वहीं 2021 में मात्र 255 पोस्ट हैं। झारखंड की बात करें तो 2019 में 36 पोस्ट थे, वहीं 2021 में आप लोग देख सकते हैं कि चौंसठ पोस्ट हैं, यानी कि इस बार अधिक पोस्ट हैं। वहीं हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में 2019 में 22 पोस्ट थे, वहीं 2021 में 28 पोस्ट हैं। राजस्थान की बात करें तो 2022 में 160 पोस्ट थे, वहीं इस बार 176 पोस्ट हैं। दिल्ली की बात करें तो 2019 में 3222 पोस्ट थे, वहीं इस बार 1012 पोस्ट हैं। उत्तराखंड की बात करें तो 2019 में दो सौ बावन पोस्ट थे, वहीं आप लोग इस बार देख सकते हैं कि मात्र 27 पोस्ट हैं। वहीं पंजाब की बात करें तो 2019 में 22 पोस्ट थे, वहीं इस बार मात्र 17 पोस्ट हैं। जम्मू कश्मीर की बात करें तो 2019 में 29 पोस्ट थे, वहीं इस बार 14 पोस्ट हैं। चंडीगढ़ की बात करें तो 2019 में 25 पोस्ट थे, वहीं इस बार 14 पोस्ट हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो 2019 में 33 पोस्ट थे, वहीं इस बार 25 पोस्ट है। असम की बात करें तो 2019 में छियानवे पोस्ट थे, वहीं इस बार सत्तावन पोस्ट हैं। वेस्ट बंगाल की बात करें तो 2019 में 742 पोस्ट थे, वहीं इस बार एक सौ उन्यासी पोस्ट हैं। उड़ीसा की बात करें तो 2019 में 77 पोस्ट थे, वहीं इस बार एक सौ सत्तावन पोस्ट है। वहीं मध्य प्रदेश की बात करें तो 2019 में 307 पोस्ट थे, वहीं इस बार 73 पोस्ट है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो 2019 में 27 पोस्ट थे, वहीं इस बार मात्र 15 पोस्ट है। महाराष्ट्र की बात करें तो 2019 में चौदह सौ अड़सठ पोस्ट थे, वहीं इस बार पाँच सौ अड़तालीस पोस्ट है। गुजरात की बात करें तो 2019 में दो सौ छियासी पोस्ट थे, वहीं इस बार 344 पोस्ट है। तमिलनाडु की बात करें तो 2019 में 338 पोस्ट थे, वहीं इस बार 46 पोस्ट है। कर्नाटका की बात करें तो 2019 में एक सौ तिरासी पोस्ट थे, वहीं इस बार पाँच सौ चौरानवे पोस्ट है। केरला की बात करें तो 2019 में एक सौ उनतीस पोस्ट थे, वहीं इस बार सैंतालीस पोस्ट है। तेलंगाना की बात करें तो 2019 में 514 पोस्ट थे, वहीं इस बार मात्र सैंतालीस पोस्ट है। तो आप लोगों ने देखा कि किसी स्टेट में 2019 के मुकाबले अधिक पोस्ट हैं, वहीं किसी स्टेट में 2019 के मुकाबले काफ़ी कम पोस्ट हैं। इसका असर cut off पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। जिस स्टेट में vacancy यानी कि पोस्ट बढ़े हैं वहां cut off कम रह सकता है, और जिस स्टेट में vacancy कम हुई है वहां cut off आप लोगों को 2019 के मुकाबले अधिक देखने को मिलेगा। तो चलिए vacancy एवं प्रीवियस ईयर cut off के अनुसार देखते हैं कि इस बार स्टेट वाइज cut off कितना रह सकता है। और जो भी cut off बताने वाले हैं वे रॉ स्कोर के आधार पर बताने वाले। अगर आपके स्टेट एवं कैटेगरी वाइज इतने नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं, आप लोग टीयर टू के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को जनरल का cut off बताया जाएगा, उसके बाद ओबीसी का बताया जाएगा, उसके बाद एससी का बताया जाएगा, उसके बाद एसटी का बताया जाएगा, उसके बाद ईडब्ल्यूएस का बताया जाएगा। सबसे पहले महाराष्ट्र स्टेट की बात करें तो अगर आपके पैंसठ प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के तिरसठ प्लस, एससी के इकसठ प्लस, एसटी के छप्पन प्लस, ईडब्ल्यूएस के तिरसठ प्लस। वहीं तमिलनाडु की बात करें तो अगर आपके जनरल कैटेगरी से अगर आपके इकहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के उनहत्तर प्लस, एससी के पैंसठ प्लस, एसटी के साठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के उनहत्तर प्लस। अब कर्नाटका स्टेट की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी से अगर आपके पैंसठ प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के तिरसठ प्लस, एससी के अंठावन प्लस, एसटी के तिरपन प्लस, ईडब्ल्यूएस के तिरसठ प्लस। गुजरात की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके बासठ प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग को बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के साठ प्लस, एससी के पचपन प्लस, एसटी के पचास प्लस, ईडब्ल्यूएस के उनसठ प्लस। वहीं तेलंगाना की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके बेरासी प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। अस्सी प्लस ओबीसी के, एसटी के पचहत्तर प्लस, एससी के सत्तर प्लस, ईडब्ल्यूएस के उन्यासी प्लस। हरियाणा स्टेट की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके पचासी प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के तिरासी प्लस, एससी के अठहत्तर प्लस, एसटी के बहत्तर प्लस, ईडब्ल्यूएस के बेरासी प्लस। वहीं चंडीगढ़ स्टेट की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके चौरासी प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के बेरासी प्लस, एससी के सतहत्तर प्लस, एसटी के बहत्तर प्लस, ईडब्ल्यूएस के इक्यासी प्लस। राजस्थान की बात करें तो अगर आपके अठहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के छिहत्तर प्लस, एससी के इकहत्तर प्लस, एसटी के सड़सठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के पचहत्तर प्लस। अगर बिहार की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके बयासी प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। अस्सी प्लस, ओबीसी के एससी के पचहत्तर प्लस, एसटी के सत्तर प्लस, ईडब्ल्यूएस के अस्सी प्लस। यूपी की बात करें तो उत्तर प्रदेश, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके छिहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के चौहत्तर प्लस, एससी के उनहत्तर प्लस, एसटी के पैंसठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के तिहत्तर प्लस। आसाम की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके सड़सठ प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के पैंसठ प्लस, एससी के साठ प्लस, एसटी के छप्पन प्लस, ईडब्ल्यूएस के पैंसठ प्लस। अगर झारखंड स्टेट की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके पचहत्तर प्लस नंबर हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के तिहत्तर प्लस, एससी के अड़सठ प्लस, एसटी के तिरसठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के बहत्तर प्लस। वेस्ट बंगाल की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके तिहत्तर प्लस नंबर हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के इकहत्तर प्लस, एससी के छियासठ प्लस, एसटी के इकसठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के सत्तर प्लस। उड़ीसा की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, अगर आपके बासठ प्लस नंबर हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के साठ प्लस, एसटी के एससी के पचपन प्लस, एसटी के पचास प्लस, ईडब्ल्यूएस के साठ प्लस। केरला की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके सतहत्तर प्लस नंबर हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के पचहत्तर प्लस, एससी के सत्तर प्लस, एसटी के पैंसठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के पचहत्तर प्लस। एमपी यानी कि मध्य प्रदेश की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके इकहत्तर प्लस नंबर हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के उनहत्तर प्लस, एससी के पैंसठ प्लस, एसटी के साठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के अड़सठ प्लस। दिल्ली की बात करें तो जनरल कैटेगरी से सत्तर प्लस अगर आपके हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के अड़सठ प्लस, एससी के तिरसठ प्लस, एसटी के अंठावन प्लस, ईडब्ल्यूएस के सड़सठ प्लस। उत्तराखंड की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके तिहत्तर प्लस हैं तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के इकहत्तर प्लस, एससी के छियासठ प्लस, एसटी के इकसठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के सत्तर प्लस। जम्मू कश्मीर की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके अस्सी प्लस नंबर है तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के अठहत्तर प्लस, एससी के तिहत्तर प्लस, एसटी के अड़सठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के अठहत्तर प्लस। वहीं छत्तीसगढ़ की बात करें तो जनरल कैटेगरी के चौहत्तर प्लस, अगर आपके चौहत्तर प्लस नंबर है तो आप लोग बिल्कुल ही सेफ हैं। ओबीसी के बहत्तर प्लस, एससी के सड़सठ प्लस, एसटी के बासठ प्लस, ईडब्ल्यूएस के इकहत्तर प्लस। तो जिस भी स्टेट का मैंने भी कट ऑफ बताया, वे कट ऑफ आप लोगों को प्रीवियस ईयर कट ऑफ के अनुसार एवं vacancy के अनुसार ही बताया है। अगर आपके स्टेट एवं कैटेगरी वाइज इतने नंबर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन टीयर टू के लिए हो सकता है। वहीं S S C M T S result की बात करें तो S S C M T S का रिजल्ट एसएससी के द्वारा कहा गया है कि 28 फरवरी तक जारी कर दिया जाएगा। तो ssc mts भर्ती के रिलेटेड जैसे को और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।